आरएनटी मार्ग स्थित डीएवीवी को कोर्ट में परिवर्तित करने की मांग को देवीअहिल्या विश्वविद्यालय की कुलपति ने सेंसलेस मांग बताया है। बता दें कि इंदौर के वकीलों ने बुधवार को कमिश्नर को ज्ञापन सौंपकर आरएनटी मार्ग डीएवीवी को विकल्प बताया, जिस पर डीएवीवी कुलपति डॉक्टर रेणु जैन ने कहा, सालों से डीएवीवी स्टेब्लिश है। इसी के साथ ही डॉक्टर जैन ने कहा कि अगर वकील अड़ सकते हैं तो विश्वविद्यालय के प्रोफेसर्स और स्टूडेंट्स भी अड़ सकते हैं।
दरअसल वकीलों का कहना है कि कोर्ट शहर में होना चाहिए, जिससे लोग परेशान न हो। वहीं आरएनटी डीएवीवी रिगल तिराहे पर शहर है, जिससे कि कोर्ट में पीड़ितों और पक्षकारों के आने जाने से परेशानी नहीं होगी। लेकिन DAVV कुलपति ने वकीलों की इस मांग को यूजलेस बता दिया। अब यह देखना होगा कि वकीलों के पिपलियाना तालाब के पास नवीन न्यायालय के विरोध के बाद क्या विकल्प निकलता है।
ये तो बिल्कुल सेंसलेस मांग लग रही है उनकी, क्योंकि ऐसे जो इतने बरसों से स्थापित विश्वविद्यालय उसकी पहचान इसी इसी कैंपस से बनी हुई है। पहले भी मुझे पता चला है कि ऐसे एक बार कोई मांग उठी थी, तो इसमें तो कोई मुझे समझ में नहीं आ रहा, उनको कोई और जगह लें अगर उनको अपना न्यायालय बनाना है तो ये विश्वविद्यालय क्यों लेना चाहते हैं?